नमस्कार पंजाब टाइम्स देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ जोती सुल्तानपुर लोधी के आरिसमाद चौक में दो गुटों में टकराव हो गया जिसके बाद से इलाज के लिए अस्पताल उन्हें भरती कराया गया कुछ लोग उसमें घायल हुए रोहन हंस पुत्रे सुख जीवन हंस मुहला रिशीनगर ने बताया कि सबजी लेने के लिए आरिसमाद चौक वो गया था जब वो सबजी लेकर थोड़ा आगे बढ़ा तो वहाँ पर कुछ हतियार बंद युवकों ने जानलेवा हमला उस पर कर दिया रोहन हंस की हालत गंभीर बनी हुई है इलाज के लिए कपूर्थला के सिविल अस्पताल में उन्हें रेफर कर दिया गया है बताया जा रहा है कि युवक पर बेरहमी से तेजार हतियारों से वार किये गए फिलाल पुलिस मामले की जाज कर रही है कि मदर कोल दी पही है इन्हों मैं सब्जी लेंपे जया उन्हा नहीं हमलाए दे पिछेगे तेन-चार मंडे सी हमला कार दिता बार अंदर किदा जाए गरे ते हमला कार दिता पुलस मोगेति यह घुए Spike नहीं कोई नहीं हमले तक क्यी लगाल आ लिचे मंग कर देए कोई रजीश नी कला है गासे सब्सक्राइब किया अर्यस माचों के कल मेरे तेने जने गालब आई ते खंडे लागे और फिर्चा लागे कि अर्यस माचों के कि मिलो मारंधी कुशी के ते अपने इंसाफ चाहिए अपर तेन ने जने हैं सहरो तेक टालाई तेक टाले दा मुंडाही दे जिगमाई लुधियाना में हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा पार्टी की बैठक हुई बैठक में वरिष्ठ नेताउ ने हिस्सा लिया इस मौके पर राजकुमार को लुधियाना महिला विंग का अध्यक्ष नियूप किया गया आपको बता दें कि इस मौके पर जो ये बैठक हुई थी इस मौके पर राजकुमारी ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि पुरानी पार्टियों में भ्रस्ट चार पैदा हुआ खत्म करने के लिए हमारी पार्टि अब प्रियास करेगी सेब्ड़ क्या करें कि काम करेंगे जो सर गलिया का प्राबडलम है इसकूल नहीं कालेज नहीं है और हास्पिटल नहीं है जो हमारे मातां बैनाओं को प्रग्मेंसी में डिलोरी में जो बुजरूब बिमार पढ़ जाती हैं उनको बच्चे का कोई हॉस्पिटल दूर पढ़ता वहां तक जाते जाते के ओ सीरियस हो जाते हैं सर वो कोई सुभधाई नहीं हमारे महले में हैं सर एसब का मैं आगे का आप लोग से मांग कर रही हू और इसके लिए हम डियम के पास जाएंगे कलेक्टर के पास जाएंगे जहां जहां हमको जाना पड़ेगा हम अपने समाज सेवा के लिए हम हाजिर होंगे सर हम हम अपने समिशा लेकर के हर जगए वहां जाएंगे और अगर उन्होंने नहीं सुना तो हम और आगे जाएंग अगली ख़बर फिरोजपूर से जहां हलका जीरा के गाउं बोतिया वाला और कच्चर भन के एरिया में किसानों ने खेतों में आग लगाई है सूचना के बाद से मौके पर पहुची प्रशासन की टीम ने आग पर काबू पाया है आपको बता दें कि पुलिस प्रशासन की तरफ से पराली को आग लगाने पर अब तक इस साल में 56 मामले दर्ज कर ले गए है साथ ही स्पीडी रणधिर कुमार ने किसानों को पराली न जलाने की अपील की है जिमें की सिविल परसासन नाल असी रल मिलके पिसान परानू असी पहले भी अपील किता है ओ अपील दा जिरा रिजर्ट निकलिया है कि हुन पराली दे रहे काफी कटने बट ज़ेडे केसे स्विच पराली दी अग जल रही है जा साड़ी जारी है भी ते हुँन तक 2023 विचे हुन तक 56 मुकदमे दरज किते गया हैं ते कल 11 मुकदमे दरज किते गया इसी बट साड़ा प्रयास आहे है कि सारी बिंती भी आहे है सान परातो कि जड़े खेती बाड़ी महकमे वलो जड़ी एसके सलाइश मसली सब्सक्राइब दित्ती करें और वहीं होशयारपूर में सुभा सुभा एक कपड़е की दुकान में आग लगने की खबर सामनी आई जानकारी के मताबिक होशयारपूर के घोरान गेट अस्थेत एक कपड़े की दुकान में सुभा किसी ने धुआ निकलते देखा और तुरंत इसके जानकारी गाउं के पार्शत को दी जिसके बाद से फायर ब्रिगेड को सूचना दी गई वही मौके पर पहुँचे फायर ब्रिगेड करमिचारी ने बताया कि अगर थोड़ी भी देर और होती तो इस आग से पूरे बाजार को खत्रा हो सकता था उन्होंने बताया कि तीन बड़ी दमकल की गाड़ियों ने आग पर काबू पाया फिलाल आग लगने के काड़ों का अभी तक पता नहीं चल पाया है अजसानों शेवे सुचना मिली सेगी कि गोरा गेड विखे आग लगी है अहीं मौके दे तेन फाय टेंटर लाएके पहुंचे हैं आग दा कारण हलेता कोश्य पता नहीं लग गया है जो जाला लागदा शोट सरकट हुए आया ते आग दनाल काफी जाला जड़ी आग पू स्टेट देके नार यहीं फायर टेंटर बड़ा ले आगे इनू फायर नू कंट्रोल की ता जिने करके पूरा बयार बाच गया जड़ी आग बहुत जाला बादे चुकी से की पूरे जड़े पियार नू खत्रा से गया तोटल साथ यह तीने फायर टेंटर लागे जी दो बड़े फायर टेंटर बड़े लागे जी एक शोटा लागे जी ने ता सुमेरे हैं तो मेरी अख खुली नीचे सफाई वारे सफाई कर देना गल कर रहा है किसे ना पर गौरागेट चाहूं चे कताब बादी दुकान दे मैं फड़ा फड़ लठाया लीचे आगे स्कूटर यह मैं देखा तुम्हाने कर लेया थी मैं पजाए फोन कर दे मैं उन्हीं देच आप ही पहुंच गया फारी गेड ऑफिस उन्हाने फारीवेड आरे भी चारिक तियार खार बैठी जी उन्नुमें जिदें क्या फड़ा मालेर कोटला के मदेवी गाउं के रहने वाले कुलवन सिंह इंसानियत की मिसाल बने हुए है आपको बता दे कि कुलवन सिंग अपने पिता की आखरी निशानी एक बूढ़े बैल का खूब ध्यान रख रहे है कुलवन सिंग ने बताया कि उनके पिता ने उनसे कहा था मरने से भहले कि ये बैल बहुत ही किसमत वाला है इसकी बदावलत आज हवकोठियों के मालिक बने हुए है इसको कभी भी बेचना और घर से बाहर मत निकालना पिता की ये बचन कुलवन सिंग अच्छी तरह से निभा रहे है पिता की मौत की बात से कुलवन सिंग इस बैल का खूब ध्यान रख रहे है इस बैल को वो खूब पॉस्टिक आहार वाली डाइट भी खिलाते हैं आप अपर्ण मेंबरीया मनें आपने है उने लेन ओर रागार ये पार एदी जगा देपर शादू राजन कोई कमपनी फ्री रही होगा है उन्हां नथ भी बढ़ती पर हजे भी मोटर जांदा रही डी भी ले जांदा बगार नथ तो पिछे पिछे उसों मोटर तो रचा होगे मोटर ते तार देने दे मोटर थे अपने आपकर याँ अबर्दा जोड़े आंगा इनाला बदा उकादी मूरे कदे मांग रेडी तो है लिए अपने लोगता होना जेकल अपना चाना आप लिए बड़ा बड़ी बेर दरा सब्सक्राइब गए टेपिए अ राजपुरा में पुलिस द्वारा चलाए गए नशा विरोधिया भ्यान को उस वक्त बड़ी सफलता हाथ लगी जब सदर पुलिस ने एक व्यक्ति को एक किलो अफिम के साथ गिरफतार किया DSP राजपुरा सुरिंदर मोहन ने बताया कि SSP पटियाला वरुन शर्मा और हरबीर सिंग अटवाल DSP इन्वेस्टिकेशन पटियाला के दिशानर देशों के अनुसार थाना सदर राजपुरा के मुख्य अधिकारी इंस्पेक्टर कृपाल सिंग के नेतिरतु में सदर पुलिस राजपुरा ने एक किलो अफिम सहीत एक आरोपी को गिरफतार करने में सफलता हासिल की है उन्होंने बताया कि 16 नहुंबर को दोफर करीब 12 बचकर 15 मिनट पर ASI हरजुंदर सिंग सहीत पुलिस पार्टी लिंक रोड से होते हुए एक गाउ उकसी सोनिया और जीटी रोड और गाउ उप लहेडी की ओर जा रहे थे तब ही राजपुरा की तरफ से एक व्यक्ती जो पैदल चल कर आ रहा था जब उस व्यक्ती से गहनिता से पूछताज की गई तो उसने अपना नाम इस पूछताज की दौरान जाकिर अली पुत्र सुबरती शाह जिला बरेली उत्रप्रदेश बताया जिसके विरुद्धर आरोपी को माननी अदालत ने दो दिन की पुलिस रातस हिरासत में भेज़ दिया है और जिससे मामले में और भी खुलासे होने की उमीद है पुल्स पार्टी एसाथ और राजपुरा सर्दार कृपाल सिंग इना ने नाकाबंदी कीती हुए ठीम ने परमजी सिंग एसाइशाइसाव भी पुल्स पार्टी छी इना ने कल जीटी रोड़ दे उत्ते उक्सी जटा मोड़ दे कोड़ो एक बंदे नू कापू कीता ते उदाना जाकर अली है पिछो ब्रेडी दा रहा है उदे हाथ तच पड़े एक बलाइक कलर दे प्याइक देविचे लफाफे देविचे चेक करन ते एक लोग अफीम परामद होई है जी ओफीम टिड़ा है गा ब्रेडी तो लेके आया सी ते लोग दे आने लेके जा रही ह सब्सक्राइब करके अगे पुछ किती जा रही है यह बंदा पहला भी इस चक्कर देविचे कई चकर ला चुकिया ते जीड़ी प्रॉपर हुन डेरोगेशन है यहार मार ले आगा है तो किती जाएगी एदे जेड़े भी बैकवर्ट ते फावर्ट लिंक्स आगे ने ओना सब्सक्रांति रैली का आयोजन किया आपको बता दे कि इस रैली में सीम भगवंत मान और दिल्ली के सेम अरविंद के जिवाल ने भी शिरकत की दोनों मुख्यमंत्रियों ने सभा को संबोधित्वी किया स्वाड़ा करों पहला कदम जो पुट्ट्या सी ओही समझलो पंजाब दी तकदीर बदल ली चुक्या होया कदम उन्हों मन्या करो स्वाज देश दे एक ऐसे नेता जिन्ना ने आम लोकानू राजनीती देविच बिश्वाश दवाया के नहीं ता अप्पा समझते हुंदे सी ता पैसे अड़यां दी खेडा है ये ता गुंड़ा कर दी खेडा है अप्पा की लेन है राजनीती तो पर एक ऐसा नेता जीने आम लोकानू केहा के नहीं विदान सवा लोक मुख मंत्री दियां कुर्सियां तो अन्नूं भी उडीक दिया ने तुसी एक परी बाहर ता निकलो एक परी तुसी नारा ता लाओ इनकलावदा सु मेरी मुराद है अर्विन खेजरिवाल जी देश दे करांतिकारी नेता जिननने धशा ते दिशा राजनीती दी बदल के रखती आज सब्सक्राइब तर्टी ते निगा स्वागत कर दांगी और सड़े राजसवादे दो मेंबर संधी पाठक जी रागव चड़ा जी मेरी कैबिनेट दे साथी और मेरे देमेकरेटिक त्रीक नपारी वोटा नाल तुसे जताये होए सारे मलेससहबान मेरे सामने मेरी पार्टी दे बहुती इस माणयों सतकार योंग बलंटियाज चेरमैन और जिस्टा तजाब़ धर्जा पाठी दी सेवा करन वाले यह सारे बैठेंब सारिण मेरे बनो पाड़ परिसस्रिकाल वाहिगुरुजी का खाल्सा अज कोई को इसक्ति प्रदर्शन नहीं करना है कि साथे नौड इन्ने लोक ने रैली कर दिए कि अज कोई राजनीतिक अधिया चुग लिया नहीं करना है आज ता एक दस्षण आया के पौने के दो साल होगे हुन सीना चौड़ा करके साड़े बलंटियर अपने महल्यां चापने पिंडां जान देने क्यों हो रहे ने ना काम मां आये कहें अच्सो सकाट क्रोड रुपईया हुश्यार पूर्दे वेच लोग सवाज अज हर जिस तरह जिंपाजी ने क्या है पंच ह्यार लगपग पंच कह्यार दी अवरेज हैं हर बदान सवातों नों पेंदिया ने मेरे संबने चाड़ी पंजाह यार बंदा बैठा है एक कोई द्याडीते नहीं लेंदे होए एक कोई लालच देके निल्यांदे होए चेर में नियां दे आप पी आए होए ने ओ लोक ने जिनना ने पंजाब बदलना है ते जिड़े पंजाब नूँ बदल रहे ने ओ लोक ने कि खुशी होई है कि हस्पताणा दी हालत सुदर रही है कि स्कूल बन रहे ने मेडिकल कोल जा रहे ने और तो अनु में दस दिन चो ना 26 जन्बरी तक पंजाब दा कोई भी तसील तो लेके जिले तक दा हस्पताण ऐसा नहीं होगा जित्ते एक्सरे दी मशीन नहीं होगी तो एक्सरे चलोन बारा जिड़ा एक्सपाटाऊ नहीं होगा 26 जनबरी तक और्डर कर दिते गएने SMO's नू, CMO's नू Medical Officer नू और्डर कर दिते गएने 26 जनबरी तक और्डर कर दो जड़ियां जड़ियां दुवाईयां ज़्यादा तुसी लिखने ओ जड़ि पर्चीते दुवाई किसे रिक्षियाडे मजदूर नू सरकारी आस्तार्च लिखती किसे मेरे बापू नू लिखती किसे मेरे ताये नू लिखती किसे मेरी मानू बमार नू लिखती पर्चीते दुवाईयाई ओ दुवाईयाई ओसे हस्पतार चो मिलूगी यो बाहर नहीं जाओगा दबाई ख्रीट नूँए और कार दित्ते गए नेजी कि ए और कौन कर सकता है जीदी नियत सच्ची होवे जीदा किसे हस्पतार चे पुराई वेट चे हिस्साना होवे यह ही कर सकता है कि क्योंके पता लग गया होगा जोका कांच जो शखेत्ता मिन्लतियाने के जी डॉक्तर ऐहो जियां दुपाईब लिए उससे दिन्त हो बारों लेंड जानेयां जमीन गयने हो जान दिये बारों जमीन जड़ियां दवान्या खरी दिन वड़े असी क्यों सरकार क्यों नहीं कर दिये कम सरकार कोड़े बजटा है पैसे तुसी देन्यों रेविन्यू तुसी देन्यों पैट्रॉल ते तुसी टेक्स देन्यों डीजल अंदरी अमरीकातों है लाज उन्हों की पता है कि यह थे दुख की ने आप कल परसों बोली यंदा सिरो बादल केड़ा पप्पू कि वो सुखवीर बादल कि वो की केंदा केंदा हर पिंड चार पांच मलांग ओंदे ने जिननने क्विससिकाल ने बलाउंदा ओं आहां माधी पार्ट्विटे नाल ने कि दिब बारह यार तेरा ही यार पिंड है पंज्याह यार मलांग इनना डे नाल है अच्छा कमाल है सुगवीर से यां फिर शायद तेनु मलंग दा लफज दा फुल फॉर्म नहीं पता ना क्योंकि सनावरां चे पड़की आये है ना अच्छा जड़े नाजवान पंजावदी शान अच्छा जड़े नाजवन पंजावदी शान ने पगवां इना मलंगां ते राज कीता तुसी और मलंग कीते की नहीं है तुसी पंजावनों लोटके जद्धी सरदार बनके बैठ गे और नेरा थोड़े खेतां जाके मुकदियाने और कोई खाड़नी छड़ी रेते दी कोई बासनी छड़ी साप आउनकनियों कोई होटल नी छड़्या ते तुसी सरदार बन गे तब जासीता पर मलंग रहेंगे हाजीता मलंग रहेंगे ना फिर एहाजे बंद्यानों शर्म होनी चाहिए दिया बोटां पाई गे यार किन्ने साल हो पानी बेचके खागे बानी बेचके खागे एक तरीक नूंदे फिर हो थे लुद्याने आये क्यों नी पुर्सियां खाल ली थी केड़े मुना हों दे एको उनने तरम पतनी नन्नी शांग ओ वी खड़ी सी कि चोन ने देखेज मैं शोकर शोकर चोन ने देखेज तांच खाड़ लगे ने नहीं तक आदिया इनकांच नजरी नियां उन्दासी चोन ना केड़े रंग नहीं ओ साननों दस्सी जान दी सी ओ पंजाबियानों दस्सी जान दी सी ते ओधी पंजाबी सोन ना ली सी एचोन ना ये ओधी पराली है ये पराली नू आग लगांदे ने एक एजरी वाला भगवंत मान है ले भगवंत मान नी मैं क्या पगवंत मान है पबापड़या करो कदे पपपा पपपा बब्बे पबे याली लैन पड़ी होवे उड़े यारे याले कह दे चो तपता लगगे अच्छा अबीबाजी होन तुसी दस्तोंगे चोना की हुंदा नड़े चोना नी चोना पराली पंजाबी सेखलो पहला पंजाबी बोलनी सेखलो फेर आयों साथे कोड़े साननों मलांगदार दें तुसी राज करके साथे थे इदा मतलों बन में सीटां दे फातवे नूँ जड़ा क्रोड़ा लोकान रितता है उन्हें मलांगदास दे पड़े लिखे डाक्टरा ने बोटा पाईयां ऐसे साथे बितमांतरी साब बैठे ले वकील ने अर्विन आई आई टी तो पड़े होए ने लंडन भी कैंबरिज उनिवेस्टी तो पास आउट संधीप आठे का है एकनोमिक्स कॉलेज ओफ लंडन तो पास आउट रागब चड़ा है साथे कोड़े छे में पंजावदा सब तो बद पड़े लिखे में ले छे में कीतियां हुई है प्रिसिपल बुद्राम है तो तुसी सानुमल आंगे दास दियो यार तुसी किते पड़े हो पहाण राचर इसे करके जदों डेड़ जटा ही कहना होवे ए साधे एक जा साधे दो कहने है पता नहीं ना फिर इन्ना सही है ना चूटता नहीं बोल रहे है ना पहना जवाब पर्सों में मेरे छोटे बाई भगवंतमान साब मंच पे बैठे वे हमारे सभी लोकसभा और राज्यपास सभा के सांसद सभी कैबिनेट मंत्री ओफिसर्स और यहां पे इतनी बड़ी संख्या में हजारों हजारों की संख्या में दूर दूर से आए हुए मेरे प्यारे बहनों भाईों माताओं बुजर्गों बच्चों आप सब लोगों को मेरा नमश्कार सब को मेरा प्रणाम सत्स्रियकार दोस्तो होश्यारपूर लोकसभा के लिए आज एक तरह से एतिहासिक दिन है भगवन्तमान साब होश्यारपूर लोकसभा के लिए 867 करोड रुपए का पैकेज होश्यारपूर लोकसभा के लिए लेके आए है बगवंत मान साब का मेरे पास फोन आया उन्होंने का कि सर आज आपको होश्यारपूर आना है बिल्कुल आज होश्यारपूर के लिए इतिहासिक दिन है जब 867 करोड रुपए का पैकेज हम एनाउंस करने जा रहे हैं मैं मान साब का शुक्रियादा करना चाहता हूं कि इतने अच्छे मौके पर मुझे आज अमंत्रित किया और आपके बीच में आने का मौका दिया मैं नहीं समझता 75 साल के इतिहास में आज तक कभी ऐसा हुआ होगा कि किसी भी सरकार ने किसी भी नेता ने होश्यारपूर को तरक्की करने के लिए विकास करने के लिए इतना बड़ा पैकेज इतने करोड रुपए एक साथ और पंजाब के खबरों में फिलहाल इतना ही नमशकार